उसने चारा खा लिया, सिर्फ एक ही शॉट मिलेगा। हाँ, एक मछली, दो मछली, लाल मछली, मरी मछली। तुम्हारा बाप कौन है?
<laughs> कॉलेज में ऐसी मूवीज बड़ी अच्छी लगती थी।
सॉरी, तुमने कुछ कहा क्या?
शार्क वाली मूवीज तुमने देखी है?
हाँ देखी तो है, क्यों?
मजेदार मूवीज होती है वो।
अच्छा, कौन सी मूवी?
आ, चौथी।
पर तुम ये कैसे कह सकती हो? सब एक जैसी लगती हैं।
कर्ट कैम्पबेल का वो काला आई पैच, सीक्वल में उसकी आंख चली जाती है जब जेलीफिश फट जाती है। <laughs>
सब बकवास है।
वैसे तुम टिंडर पर कब से हो?
हम्म, दो महीने हो गए।
हाँ मैं भी, वो एक महीने से। ये पहली बार है जब मैं किसी से मिल रही हूँ।
ये तो बढ़िया है। हम्म, बढ़िया। वैसे मैं थोड़ा हवा खाने के लिए बाहर जा रहा हूँ, तुम जरा यहाँ का ध्यान रखना।
हाँ ठीक है।
आ, शुक्रिया।
हाँ कोई बात नहीं।
आ, एक मिनट, मैं भी आता हूँ। हाँ, एक मिनट। आ, देखो, दरअसल मुझे और भी लोगों से मिलना है, तो हम बाद में बात करते हैं, ठीक है?
तुमने अभी वो धमाका नहीं सुना?
आ, देखो, मेरी बात समझने की कोशिश करो। हाँ, तुम ये खेल खेलना बंद कर दो और मेरी अच्छी दोस्त बन जाओ, अगर तुम चाहो तो। हम्म?
ये मुझे थोड़ी देर के लिए चाहिए।
बेटी विल्स की भेड़ भाग निकली और उसे वो नदी किनारे मिली। उसके दो टुकड़े हो गए थे। शरीफ हर्ली कहती है कि वो एक बॉबकैट था।
आ गई।
मुझे अपनी और अपने डॉग की सेफ्टी के लिए कुछ चाहिए।
आपको जो चाहिए वो है ये।
हम्म,
बढ़िया ग्रिप है और ट्रिगर हल्का है।
हाँ, ये बड़ा जोर का झटका देता है। बॉबकैट पंद्रह किलो का होता है। टूटू हैंडगन बिल्कुल ठीक रहेगा। हम्म,
राइफल को रीलोड करना भी आसान है।
वो बड़े तेज होते हैं, इन्हें दूसरे शॉट का मौका नहीं मिलेगा। मेरे ख्याल से आप उसे मारना नहीं, सिर्फ डराना चाहते हैं।
ठीक कहती हो। मैं ये लेती हूँ। वैसे मुझे पेंट थिनर कहाँ मिलेगा?
दूसरा कॉरिडोर।
शुक्रिया।
मिलकर अच्छा लगा मिसेस चैपमैन।
तुम तो अगले हफ्ते आने वाली थी ना?
फाइनल खत्म हो गया, सोचा आपको सरप्राइज दूं।
तुम्हारे लैब्स का क्या हुआ?
कैंसिल हो गया,
हम्म, खैर अच्छा हुआ तुम आ गई।
आना पड़ा। Mitchell tradition,
fishing competition कैसे छोड़ सकती हो?
इस साल हम जीत कर रहेंगे।
इसे मिस चैपमैन के लिए पैक कर दोगी?
आधे काम पर लगा दिए।
अरे वाह, सबसे बड़ी मछली।
तो हम पहले क्राउड शॉट लेंगे, फिर पार्टिसिपेंट्स का इंटरव्यू और उसके बाद जैसन लंदन के साथ खास बातचीत।
सुनो, तुम तीस सेकंड के पैकेज के लिए चालीस मिनट का फुटेज लेना चाहती हो, वो इस स्पोर्ट्स और वेदर के बीच कहीं दबा देंगे।
अगर हमें तीस सेकंड ही मिले तो ये बेहतरीन तीस सेकंड्स होने वाले हैं।
ये सिर्फ एक मछली है।
डीप थ्रोट मूवी गैराज के एक आदमी के बारे में थी, उसने एक प्रेसिडेंट को बदल डाला। एक मामूली असाइनमेंट भी सदी की सबसे बड़ी कहानी बन सकती है। चलो काम शुरू करते हैं।
ये कचरे के डब्बे कहाँ रखने हैं?
उन्हें कहीं पे भी तुम रख सकते हो। वैसे ये बताओ, तुम उन्हें लेने कब आओगे?
अब तो मैं कल ही आऊंगा।
कल? कचरा कल तक पड़ा रहेगा।
सॉरी।
क्या सॉरी? जेसन लंदन की कोई खबर मिली क्या?
आ, नहीं, लेकिन मसला उससे भी ज्यादा बड़ा हो सकता है।
हमारे सेलिब्रिटी गेस्ट के ना आने से भी बड़ा मसला है क्या? उसका नाम होर्डिंग पर छपा हुआ है, तुम्हें पता है?
हाँ हाँ, ये उससे भी कहीं ज्यादा बड़ा मसला है। देखिए, मुझे अभी अभी खबर मिली है कि स्टीम बोट पर एक बड़ा हादसा हुआ है। मुझे हादसे की पूरी जानकारी तो नहीं है, लेकिन लगता है कि शार्क ने अटैक किया है और बहुत सारे लोग मारे गए हैं, ये खबर पक्की है।
उनमें से एक जेसन लंदन भी था क्या?
देखिए, मुझे इतनी जानकारी नहीं है कि उसमें जेसन लंदन था या नहीं, इसलिए मैं कुछ नहीं कह सकता।
ठीक है, तो फिर मेरा वक्त क्यों बर्बाद कर रहे हो तुम? हम्म?
आ, क्योंकि गवर्नर के ऑफिस से देखिए ये मेमो आया हुआ है और इस पर लिखा है कि यहाँ पानी पर हो रही सभी एक्टिविटीज को जल्द से जल्द रोकना पड़ेगा और ये गवर्नर का स्ट्रिक्ट ऑर्डर है।
हाँ, बहुत अच्छी बात है। तो फिर एक काम करो, गवर्नर के ऑफिस से कहो कि वो अपने मेमो को दीवार पर टांग दे और फिर उस पर श्रद्धांजलि के फूल माला चढ़ा दे।
अब अब अब,
क्या तुम्हें पता है कि उस पर मेरे कितने पैसे लग चुके हैं? सुनकर तुम्हें यकीन नहीं होगा।
अब, अब क्यों क्यों कोई शार्क रिवर बोट पर अटैक करेगी? कहीं कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है।
ये बताओ, हम इस पर दिमाग क्यों खपा रहे हैं?
अगर शार्क तैरकर यहां पर आ जाए तो?
ये मिसिसिपी है, न्यू ऑरलियन से सैकड़ों मील दूर। कोई चांस बनता है?
मेरा मतलब है कि
शायद बॉबकैट है। मैं तुम्हें शूट नहीं करूंगी, चले जाओ यहाँ से।
हम तुम्हारे अंकल की गाड़ी इस्तेमाल कर रहे हैं, वो नाराज तो नहीं होंगे?
जब उन्हें पता ही नहीं चलेगा तो क्या फर्क पड़ता है। और वैसे भी इसे सिर्फ मैं ही चलाता हूँ, वो तो घर में बैठे हुए सिर्फ दार्शनिक किताबें ही पढ़ते रहते हैं।
मुझे समझ में नहीं आ रहा है तुम क्या कह रहे हो।
नहीं यार, मेरे अंकल बड़े आलसी हैं, लेकिन बातें अच्छी करते हैं। हम्म।
बच्चों, ये क्या चीज है?
ओ, आप इसके बारे में पूछ रहे हैं? इसकी मदद से हम एक बड़ी मछली पकड़ने वाले हैं।
हम्म, मछली पकड़ने के लिए सिर्फ दो चीजें चाहिए। हम्म हम्म।
आ, हम माफी चाहते हैं सर, हम अपना तरीका आजमाएंगे।
जी हाँ।
गुड लक बच्चों, तुम्हें जरूरत पड़ेगी। <laughs>
या, ये लगातार दो साल से कैसे जीत रहा था?
बेकार में क्यों परेशान हो रहे हो, इस बार हम ही जीतेंगे।
तुमने बिल्कुल सही कहा। बस कुछ ही घंटों में मैं उस पोडियम पर जाकर अपनी जिंदगी के सबसे फेवरेट आदमी के सामने उस ट्रॉफी को हासिल करने वाला हूँ।
<laughs> शुक्रिया, लेकिन
जेसन लंदन, एक आइकॉन, एक स्टार, एक लेजेंड।
हाँ, बेहोश मत हो जाना।
मैं वादा नहीं कर सकता। वो टेरा मिचेल है ना? हाँ? यकीन नहीं होता वो यहां पर आएगी। तुम्हें इस बारे में पता था क्या?
नहीं।
ओके ठीक है, कोई बात नहीं।
क्या इस साल पार्टिसिपेंट ज्यादा होंगे?
बिल्कुल। सुना है इस बार के इनाम में बिग बिल का पिकअप ट्रक भी है।
सच में? तो बिजनेस अच्छा चलेगा। हम लड़कियों के लिए डिलीवरी कर पाएंगे।
हम?
आ, हाँ, मैं आपको बताने वाली थी कि मैं पढ़ाई बाद में करूंगी।
टेरा, तुमने बायोकेमिस्ट्री के लिए खास तौर से हर्स्ट को चुना था,
मैंने इरादा बदल दिया,
और अब प्लान क्या है?
बिजनेस, ताकि मैं आपकी मदद कर सकूं। अब आप जवान नहीं हैं, आप अकेले नहीं कर पाएंगे।
लेकिन इतना बुरा भी नहीं हुआ। मेरी फिक्र मत करो, ठीक है?
ये एक फैमिली बिजनेस है, मदद मैं नहीं करूंगी तो और कौन करेगा?
मैंने तुम्हें इसलिए पढ़ने भेजा ताकि तुम अपना करियर बना सको।
शायद यही मेरा करियर हो।
Ladies and gentleman, जरा मेरी बात आप सब ध्यान से सुनिए। आप जानते ही हैं कि मैं बिग बिल ब्रैड हूं और Big Bill Brad's Auto Emporium मेरा है और इस कॉन्टेस्ट को सपोर्ट करने के लिए मैं आप सबका शुक्रगुजार हूं। ओ, पिछले साल के विजेता तो ठीक मेरे सामने खड़े हैं। पोसाम, हाय, कैसे हैं? पोसम ने इकतालीस किलो की मछली पकड़ी थी, याद है?
साढ़े इकतालीस किलो।
ओ, आपको इनके रिकॉर्ड को तोड़ना होगा। रूल्स बहुत ही आसान है। आपके सामने ये तीन मील की महान Mississippi बह रही है, सीमाओं पर निशान तैर रहे हैं। पकड़ने का तरीका कोई भी हो, आपको कैटफिश को पकड़कर यहाँ लाना है। उसे हम वजन करेंगे और उसी के हिसाब से हम विजेता को चुनेंगे। कोई सवाल?
सिर्फ एक। तुम्हारा बाप कौन है? <laughs> ये एक छोटा सा मूवी मैजिक है दोस्तों।
लेडीज एंड जेंटलमैन, आप सब इन्हें अच्छी तरह जानते हैं। ये है कर्ट कैम्पबेल। बता दूं कि ये स्पेशल मरीन बायोलॉजिस्ट थे शार्क बाइट्स मूवी एक से पांच में।
आ, असल में एक दो चार और पांच कमाल के थे।
आपके और हमारे चहेते हीरो यहाँ पर हैं, जेसन लंडन।
हे बिग बॉब, क्या बात है।
मेरा नाम बिल है।
यहाँ आकर बड़ा अच्छा लगा दोस्तों। इस गजब के इवेंट का हिस्सा बना ये मेरी खुशनसीबी है। तो आइए शो की शुरुआत करते हैं, ठीक है?
On your mark, get set.
तो जरूर देखिएगा शार्क बाइट सिक्स जल्दी आ रहा है, इस क्रिसमस पर देखिएगा। आखिर ये मामला क्या है?
अभी हमारी बात पूरी नहीं हुई है, ठीक है?
डैड, मैंने फैसला कर लिया है।
क्या बात है
मौसम
रे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम भी हिस्सा ले रहे हो क्या?
मैं अपनी बेटी के साथ कुछ वक्त बिता रहा हूं बस।
तारा,
पॉसम,
वैसे पानी के साथ मस्ती करने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन इनाम की रकम जीतने का ख्याल अपने मन से निकाल दो। <laughs> वैसे भी बीस सालों से हार रहे हो, मन नहीं भरा क्या? अब तो छोड़ दो। हम्म?
हम इतनी जल्दी हार नहीं मानेंगे, ठीक है?
वाह।
हेलो, मैं अभी आता हूँ। माल आया है, वो मेरा इंतजार कर रहे हैं।
अभी
ड्राइवर से जरूर कोई गलती हो गई है।
किस्मत ने धोखा दे दिया, बहुत बुरा हुआ। <laughs>
मैं आपके साथ चलूंगी।
टेरा, ये तुम्हारा काम नहीं है।
यही तो मैं कह रही थी, आप अकेले संभाल नहीं पाएंगे।
मुझे तुम्हारी मदद नहीं चाहिए टेरा। देखो, ये दुकान वुकान छोड़ो और जिंदगी में कुछ करो, पढ़ाई करो और कुछ बनो।
लीजिए, ठीक है।
आ, मुझे भी एक ऑटोग्राफ प्लीज, मुझे भी सर,
और कौन है? ठीक है ठीक है ठीक है, आपको भी।
जैसन, मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ।
सर
ओह अच्छा, क्या बात है, आता हूँ आता हूँ।
हाँ, मैं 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 सच कह रहा हूँ।
प्लीज।
Thank you.
मुझे एक ऑटोग्राफ मिलेगा प्लीज?
हाँ
आ, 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 क्या क्या मेरी मेरी शर्ट पर एक ऑटोग्राफ देंगे?
हाँ, क्यों नहीं, हो गया, ठीक है, बढ़िया, बहुत बढ़िया।
मिस्टर लंदन, माफ कीजिए।
हम्म, आपको भी। आ, आ, हाँ हाँ बोलिए।
हाय, मैं एलिसन हार्टिंग हूँ W I Q Z news से। मुझे थोड़ा वक्त दे सकते हैं?
आ, लेकिन देखिए, मैं बड़े मार्केट में काम कर रहा हूँ, ब्रांड देखना पड़ता है, आप समझ रही है ना?
स्टेट की।
नहीं शुक्रिया, नहीं कर सकता, लेकिन मैं कसिनो फाइव में रुका हुआ हूँ, बाद में मिलना जरूर, ठीक है? बाय।
आ,
हाँ आप आइए। हाँ हाँ बढ़िया।
चलो।
रुको, मैं मदद कर देता हूँ।
ठीक है। तुम एरिक हो ना?
हाँ बिल्कुल।
हे, कैसे हो तुम?
अच्छा हूँ, बहुत बढ़िया, एकदम फिट। आजकल मैं बिग बिल के यहाँ हूँ और मार्च का एम्प्लॉय ऑफ the month था।
अरे वाह, क्या बात है।
आ, तुम हर्स्ट में हो ना?
हाँ,
वहां सब तुम्हारे जैसे ही होंगे।
मैं कुछ समझी नहीं।
आ, मतलब हमारी जनरेशन के महान साइंटिफिक माइंड्स के साथ।
वो तो मैं नहीं जानती।
और छोड़ो भी, सेल्यूलोज पर तुमने एंजाइमेटिक हाइड्रोलिसिस की थीसिस लिखी है और साइंस फेयर के लिए सेल्यूलोज एथेनॉल के प्रोडक्शन पर भी। ये कोई छोटी बात नहीं है।
वो वो तो सिर्फ मेरी एक प्रेजेंटेशन ही थी जो जो मैंने हाई स्कूल में नहीं बताया।
ओह, क्या पूछ लिया। अब हम दोस्तों ने लंबा रास्ता तय किया था तुम्हारा हौसला बढ़ाने के लिए।
मुझे पता ही नहीं।
<laughs> कोई बड़ी बात नहीं थी, स्कूल के लड़के थे।
वाइट ड्राइव कर रहा था और मैंने पेट्रोल भरवाया था।
वो आ, सुनो एरिक, वो वो बॉक्स मेरा नहीं है।
ओह सॉरी।
रुको, मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं। लाओ अपने हाथ बढ़ाओ। आ जाओ।
सुनो, मेसन ने अभी अभी मुझे एक मैसेज भेजा है। न्यू ऑरलियंस में वो शार्क अटैक कवर कर रहा है।
क्या कह रहे हो?
शार्क ने एक रिवर बोट पे हमला किया है और गवर्नर इस बात को छुपा रहे हैं।
यानी मिसिसिपी में शार्क्स हैं?
शेरिफ, लोगों ने ब्रैडिस पास के पास चीखने की आवाज सुनी है। चेक करके आए क्या हम?
तुम्हें क्या लगता है, कोई झगड़ा हुआ होगा?
पता नहीं, लेकिन कोई जो है किसी बात पर परेशान है।
चलो चले।
ये सही समय है।
<laughs> तो कब निकलने वाली हो तुम?
मैं डैड का इंतजार कर रही हूँ। और तुम?
आ, सब तैयार है? <laughs> हम कैटफिश पकड़ेंगे।
आ, तुम उन्हें फिर से पकड़ने वाले हो?
<laughs> ये वाइट की थियरी है। सब लोग नदी किनारे फिशिंग के लिए जाते हैं, लेकिन फिशिंग के लिए तो सबसे अच्छी जगह है हार्बर, यानी सबसे बड़ी मछलियां यहां होंगी क्योंकि वो लंबे अरसे तक जिंदा रहती हैं। <laughs> ये एक अच्छी थियरी है।
हाँ ठीक है। <laughs>
तुमने मिस कर दिया। मैं अभी अभी जैसन लंदन से मिला। वो सचमुच कमाल का दिखता है, बिल्कुल किसी चमकते हुए सितारे की तरह दिखता है वो। मैं अभी तक उस पल को भुला नहीं पा रहा हूँ।
वाइट इसका फैन है।
यस।
उसमें कोई खास बात नहीं है।
आपको शार्क वाली मूवीज पसंद नहीं है क्या?
उतनी नहीं। नहीं, मेरा मतलब थ्री अच्छा था।
हम्म, क्या तीन की तो तीन की तो हम बात नहीं करते, बिल्कुल मना है हमारे लिए।
Shark Bite three, Prawn of the Dead, सिर्फ इस फिल्म में जेसन नहीं था।
थोड़ा तमीज से उसका नाम लो तुम।
तुम तो पागल हो।
तुम तमीज से नाम लो बस।
क्यों, मैंने क्या गलत कहा?
तुम जानते हो मुझे वो बहुत पसंद है।
हाय डैड, आप मुझे धोखा तो नहीं दोगे ना?
क्या तुम नदी पर हो?
नहीं, आपका इंतजार कर रही हूँ।
तुम अभी जहां पर हो बस वहीं पर रहना, ठीक है? बोट मत निकालना, समझ गए?
ठीक है, मुझे आप डरा रहे हो, क्या बात है?
पानी में शार्क्स हैं।
क्या क्या है?
शार्क्स, वहां पानी में शार्क्स हैं।
रिलैक्स डैड, ये आप क्या कह रहे हो?
बेटा मैं फोन रख रहा हूँ, नदी से दूर ही रहना, ठीक है? पानी में बिल्कुल मत जाना।
डैड, डैड,
ए, आ, सब ठीक तो है?
मेरे डैड ने बड़ी अजीब बात कही है।
आ, क्या कहा उन्होंने?
लगता है कुछ गड़बड़ है। तुम्हारे पास कार है?
हाँ, तुम्हें जहां जाना है ले जाऊंगा।
आ, जरा रुको एक मिनट। हाँ, हम इसके लिए एक महीने से प्लान कर रहे थे। तुम, मैं और मेकोंग। तुम पीछे नहीं हट सकते, हमें नदी में जाना ही होगा।
उसे देखो यार, वो कितनी परेशान है।
मैं भी तो परेशान हूँ। अब मेरी समझ में आया तुम स्कूल से उसके दीवाने हो। देखो, असलियत ये है कि वो स्कूल में तुम्हारी तरफ बिल्कुल देखती भी नहीं थी, और अब तुम उसके लिए इतनी हमदर्दी दिखा रहे हो, आखिर क्यों?
नहीं यार, मैं तो बस उसके लिए।
क्योंकि उसने तुमसे कार मांगी।
मैं जल्दी वापस आता हूँ।
ये नहीं सुधरने वाला। बस मुझे धोखा मत देना।
कैसे हो?
आज का दिन ही खराब है।
जबरदस्त फिश है मौसम।
बयालीस किलो छह सौ ग्राम।
इस तक पहुंचना आसान नहीं होगा।
हाँ, हो सकता है प्रतियोगिता जल्दी खत्म हो जाए।
अंडे फूटने से पहले मुर्गियां मत गिनो, पूरा दिन पड़ा है।
आ, जरा सुनिए, अब फिर से एक मसला खड़ा हो गया है।
अब क्या हुआ? कैसा मसला?
आ, मिस्टर लंदन अपनी जगह पर नहीं है और सब लोग बहुत परेशान हो रहे हैं।
अब ये सब भी मुझे ही देखना होगा। कहां पर गया वो? आखिर वो चाहता क्या है?
एक मछली, दो मछली, लाल मछली, मरी मछली, इस तरह। आपने देखा, ऐसे करते हैं। आपको सीखना है तो देखिए मेरी साइंस फिक्शन बड़े cop movies, knock shark two, fin blue line, हाँ? सब कमाल की हैं, बड़ी प्यारी। अगले दो हफ्तों में शूटिंग शुरू होने वाली है।
मिस्टर लंदन,
बैरी, आप आ गए।
हाय, मैं बिल हूं।
ठीक है, बताइए कैसे आना हुआ?
देखिए, आपके ऑटोग्राफ देने की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं, सबने लाइन लगा दी है।
आ, वो म, मुझे जल्दी जाना होगा, सिर्फ दो घंटे की बात हुई थी ना।
आप डेढ़ घंटे लेट आए थे।
आ, आ, देखो मेरी बात सुनो, मुझे अफसोस है तुम्हें परेशानी हुई। सच में बड़ा मजा करने नहीं आया, लेकिन मेरी अपनी परेशानी है। सुनो, एक काम करते हैं, अगले साल तुम, मैं, तुम अपना शेड्यूल बनाओ, मैं अपना शेड्यूल बनाऊंगा, ठीक है? इस बार सही ढंग से काम करेंगे, ज्यादा बड़ा, ज्यादा बेहतर। लेडीज,
तुमने आवाज सुनी?
लगता है कुछ गड़बड़ है।
देखते हैं।
आ, वो क्या?
ओ, ओ, ओ।
ओ,
मिसेस चैपमैन,
ये किसने किया होगा?
शार्क्स।
ये शार्क्स के बारे में क्या कह रही हो तुम?
इस नदी में एक शार्क है, शायद एक से भी ज्यादा। आ, आपको ये पता है?
हो सकता है, मुझे वो सब तो बकवास ही लग रहा है। आखिर इस नदी में शार्क जिंदा कैसे रह सकती है?
बुल शार्क मीठे पानी में जिंदा रह सकती है।
क्या आप अपनी बकवास बंद करेंगी और असली मुजरिम के बारे में बात करेंगी? प्लीज, मैं यहाँ मेजबानी करने आया था और मुझ पर इल्जाम लगाया जा रहा है क्योंकि किसी का सर कट गया।
मिसेस चैपमैन एक ऐसी औरत थी जो सबकी मदद करती थी और सब उन्हें बहुत चाहते थे।
आपने आपने ठीक, मैं, मैं, मैं ही पता नहीं क्या क्या सोचने लगा था। मेरे पास आइए, मुझे माफ कर दीजिए प्लीज। मैं आपसे माफी चाहता हूँ, मेरे पास आइए, मुझे उनके लिए बहुत अफसोस है।
ये मामला बहुत गंभीर है।
बहुत।
नदी में कम से कम चालीस लोग हैं, हमें उन्हें वार्न करना होगा।
वो सारी बातें।
देखो, घबराने की जरूरत नहीं है, यहाँ एक हादसा हुआ है, लेकिन सबकी किस्मत अच्छी है कि मैं यहाँ पर हूँ, मैं सब संभाल लूंगा।
और ये कैसे करेंगे?
मैं शार्क्स को जानता हूँ, मुझे पता है कि वो क्या सोचती है, क्या महसूस करती है, वो रात में क्या सपना देखती है, और मैं उनका सबसे बड़ा दुश्मन हूँ। जैसा कि मैंने शार्क बाइट फाइव में कहा था, कॉन्ट्रैक्ट वाली शार्क, उस मैमल के दांत हो सकते हैं, उसके पास दिमाग भी है।
शार्क मैमल्स नहीं, कंड्रिक्टिस होती है।
सुनो मेरी बात सुनो, मैं लिखे हुए डायलॉग नहीं बोलता हूँ, ठीक है? ये मेरा स्टाइल है। तुम्हें इस परेशानी से कोई निकाल सकता है तो वो मैं हूँ। हाँ? जरा एक सेकंड दोस्त, देखो मामला बिगड़ गया है, और इससे पहले कि तुम मारे जाओ, आ, मुझे मेरा आ, बकाया पेमेंट दे सकते हैं? हुँ?
क्या है ये? क्या ये सच में शार्क का काम है?
ये तो पक्की बात है।
वैसे यहाँ बॉबकैट के मामले भी हुए हैं,
<laughs> जानते हो हर्ली, मैं बूढ़ा तो हो रहा हूं, लेकिन शार्क और बॉबकैट के बीच अच्छी तरह फर्क जानता हूं।
उसके फर होते हैं ना। खैर जाने दो, वो अभी भी है।
वो उस तरफ गई है।
उसे इस तरह नदी में तैरता नहीं छोड़ सकते, उसे किनारे पर लाना होगा।
तुम पानी में न जाओ तो अच्छा होगा।
फिक्र मत करो, क्योंकि तुम मुझे कवर करोगे।
मैं अब भी तुम्हें मना कर रहा हूं।
रे ये मेरा काम है। शार्क दिखे तो शूट कर देना। हो हो, ये तो मार्ली हडसन्स है। अभी अभी नई गाड़ी ली थी इसने, बहुत बुरा हुआ।
तुम ठीक तो हो?
इसे कम से कम बीस किलो वजन घटाना चाहिए था।
करीबी मामला था।
<laughs> हमेशा चौकन्ना रहता हूं मैं, कोई शार्क आसानी से हमला नहीं कर सकती।
हर्ली,
कहां गई?
ठीक तुम्हारे पीछे है। जल्दी बाहर निकलो, जल्दी आओ, जाओ।
नजदीकी मामला था।
नजदीकी? वो तुम्हें खा गई होती।
मेरा मतलब गोली से था। तुम निशाना मुझ पर लगा रहे थे या शार्क पे? हाँ?
तुमने कहा था शूट करो, निशाने के बारे में नहीं कहा था तुमने।
हाँ, शुक्रिया।
अगली बार तुम पानी से दूर रहना।
हाँ, मानता हूँ। मेरा जूता लेकर चली गई।
ये तो अच्छा है पैर छूट गई।
अब मुझे लंगड़ा कर चलना पड़ेगा। आ, ये कौन है?
Officer, officer, W I Q Z से एलिसन हार्टिंग। बता सकते हैं क्या हो रहा है?
आ, आ, माफ करना मैडम, आपको क्राइम स्पॉट से दूर रहना होगा।
आप भीगे हुए हैं, क्या वजह है?
आप वापस जाइए।
आपका एक जूता गायब है।
ये बहुत दिलचस्प है, जल्दी आओ। तुम्हें थर्टी सेकंड से दस गुना ज्यादा मिलेगा।
सुनिए, मैं चाहता हूं आप नदी से दूर रहें।
आपको कंपटीशन बंद करना होगा।
अगर इसे मैंने बंद कर दिया तो मैं दिवालिया हो जाऊंगा।
और अगर उन लोगों पर शार्क ने हमला किया और पता चला कि आप शार्क्स के बारे में जानते थे लेकिन किसी को नहीं बताया, तो आपको भारी नुकसान उठाना पड़ेगा। आपको ऐलान करना होगा। उसके बाद हम सबको नदी से बाहर निकालेंगे।
माफ करना, वैसे हम में से शार्क एक्सपर्ट कौन है?
कोई भी नहीं।
अच्छा, वैसे आप करती क्या हैं?
मैं कॉलेज में हूँ।
हाउस वाइफ की डिग्री ले रही हैं।
असल में ये एक ब्रिलियंट साइंटिस्ट हैं।
बहुत हुआ, मैं यहाँ एक अनाउंसमेंट करने जा रहा हूँ।
वो मैं करूंगा। सुनो, लोग ऐसे आदमी से सुनना पसंद करेंगे जिस पर वो भरोसा करते हैं। मैं एक्टर हूं, मैं जो कहूंगा लोग उसे सुनेंगे, इसलिए ऐलान मुझे करने दो, ठीक है?
चलो ठीक है, तुम जैसा करना चाहते हो वैसा ही करो।
हाँ। इस आदमी का दिल अच्छा है पर दिमाग का पता नहीं।
चलो वाइट को ढूंढते हैं।
क्या आप इसे कर पाएंगे?
आसानी से।
One two.
हे दोस्तों, कंपटीशन का मजा ले रहे हैं?
पर मुझे अफसोस है कि हमें आज का इवेंट कैंसिल करना पड़ेगा।
बिल्कुल नहीं।
जी हाँ, क्योंकि आप सब बेहद खतरे में हैं, इसलिए पैकअप। आपने सुना नहीं, इस नदी में शार्क है, वो आपको खा सकती है, आपके बच्चों को खा सकती है।
दिख तो नहीं रहा है, चलो पानी में उतर के खेलते हैं।
बढ़िया है, अब शार्क बाइट थ्री बनाओ।
तुम्हें पता है मैं शार्क बाइट थ्री में नहीं था?
ओह, तो लड़की का ड्राइवर वापस आ गया। टिप तो जरूर मिली होगी।
वो सब छोड़ो वाइट, एक बड़ी प्रॉब्लम है, पानी में शार्क्स हैं।
ये तो बुरा हुआ।
तुम्हें तुम्हें हैरानी नहीं हुई?
शार्क का लोग शिकार कर रहे हैं, शायद इसी वजह से वो शार्क्स यहाँ पर चली आई होंगी। और वैसे भी शार्क्स मीठे पानी में जिंदा रह सकती हैं। खैर छोड़ो यार, वैसे भी ये स्टोरी शार्क बाइट टू की थी, तुम्हें याद तो है ना? क्या यार? ओह, लगता है कुछ फंस गया। ओ, ओ, ओ। आ, लगता है काफी बड़ी है। आजा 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 मेरी जान आजा। ये तो सच में बहुत बड़ी है।
सुनो, रुक जाओ,
ये कम से कम ढाई सौ किलो की तो जरूर होगी। पीछे हट जाओ। अरे यार इसे ऊपर तो आने दे, आज पैसों की बरसात होने वाली है। अरे बाप रे, चल निकल।
वो सेक्सी रिपोर्टर कहाँ चली गई?
शार्क!
ए, ए सुनो बच्चे, देखो मेरा एक काम कर दो। देखो तुम्हें वीडियो लेना है, ठीक है? मैं तुम्हें एक डॉलर दूंगा। आ, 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 सुनो सुनो सुनो, देखो मुझे फ्रेम में रखना, सिर्फ मुझे फ्रेम में रखना, ठीक है?
ओके।
दोस्तों मैं आ रहा हूँ। सब हीरो कॉस्ट्यूम में नहीं आते।
ओ,
मोच आ गई। आ, आ,
अपना हाथ दीजिए मुझे।
अब तो आपको यकीन आ गया।
ठीक है,
वैसे ये मेरा फर्ज था।
Thank you.
मैंने आपको फ्रेम में रखा था।
अब उसकी जरूरत नहीं है। वैसे आइसक्रीम कहाँ मिल रही है?
तुम ठीक हो?
हाँ हाँ, मैं ठीक हूँ।
हाँ
कमाल हो गया, हमने शार्क को पकड़ा।
हाँ, हीरोज।
देखो,
हाँ मुझे पता है, मुझे ही करना है। आ, अब
जरा सुनिए।
हाँ,
क्या आप यहाँ के इंचार्ज हैं?
हाँ हाँ, मैं ही यहाँ का इंचार्ज हूँ। क्या काम है आपको?
यहाँ नदी में शार्क हैं।
हमें कंपटीशन को रोकना होगा।
बिल्कुल नहीं, इसे कहते हैं बीच में टांग अड़ाना।
आपने देखा नहीं कि हमने शार्क को पकड़ा था?
<laughs> तो आपने शार्क को पकड़ा है अपनी जुगाड़ वाली मशीन से, हैं?
हाँ, उसे हमने पूंछ से उठाया था।
<laughs> और वो बड़ी थी,
बहुत ज्यादा बड़ी।
<laughs> अफसोस की बात है क्योंकि monsters of Mississippi rule book page forty seven section four paragraph two point two B में ये लिखा है कि कंपटीशन में जो भी मछली पकड़ी जाती है वो इसी नदी की होनी चाहिए क्वालिफाई करने के लिए। <laughs>
पॉसम, इस कंपटीशन की बात को भूल जाइए। यहाँ लोग मर रहे हैं। कितने लोगों ने हिस्सा लिया है?
आम, इसमें तो पैंतीस लोगों का नाम लिखा है।
उन्होंने अपने फोन नंबर्स भी दिए हैं।
हाँ, वो सब फॉर्म में होता है, लेकिन मेरे पास फॉर्म नहीं है।
वो हमें मिल सकता है?
हाँ, वो हार्बर हाउस में है, मैं जाकर लाऊं क्या?
हाँ, फौरन प्लीज।
हाँ।
तुम ठीक तो हो?
नहीं, ये मेरा पहला असाइनमेंट है। मैं अच्छा काम करना चाहती थी।
शरीफ, शरीफ, आप वहाँ हैं? Hello Sharif, hello hello.
मैं यही हूँ।
आपको सुनकर यकीन नहीं होगा, लेकिन लोग फोन करके बता रहे हैं कि उन्होंने नदी में शार्क को देखा है।
तेरा
आता हूँ मैं।
नहीं नहीं, वहां मत जाओ, वहां खतरा हो सकता है।
उसे इतनी देर क्यों लग रही है?
वही तो, शायद मुझे खुद जाकर देखना होगा।
हे, ये तमाशा जरा बंद करोगे?
रुको रुको, ये कैसा रहेगा?
ज्यादा स्टाइल मत मारो, ये हमारे क्रिसमस कार्ड के लिए है। हम्म, थोड़ा सा लेफ्ट में हो जाओ और थोड़ा सा लेफ्ट लेफ्ट लेफ्ट, थोड़ा थोड़ा। परफेक्ट। अब कहो शार्क अटैक।
Shark attack.
कोई बचाओ!
सब ठीक चल रहा है ना?
मुझे बचाओ!
ओ, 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 मेरा सिर दर्द कर रहा है। अब आज का दिन बहुत खराब गया।
ये कंपटीशन नहीं रुकने वाला, हम इसे बिल्कुल नहीं रोकेंगे क्योंकि हमें इस मौके पर बहुत सारी गाड़ियां बेचनी है। पर बहुत सारे लोगों को शार्क खा भी तो रही है। पर कोई बात नहीं, गाड़ियां तो बेचनी ही होगी, चाहे कुछ भी हो जाए। ये क्या हो गया? अब क्या करूं, अब क्या करूं? अरे मर गया। अरे अरे बाप रे, अब क्या करूं? मुसीबत खड़ी हो गई। ओह अरे आ, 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 ये सारे पेपर्स तो मुझे बचाने ही पड़ेंगे। ओहो, ये क्या हो गया? अ, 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 अरे अरे पेपर वहां भी पड़ा है। ओह, ये कैसे निकालूं? ओहो, अब मेरा क्या होगा? सारे पेपर्स गीले हो गए। ओहो, अब मैं क्या जवाब दूंगा? अ, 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 आजा आजा आजा, अरे कहाँ गया? आजा आजा। आ, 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 आ,
कितने सारे हैं,
क्योंकि पानी में खून है। खून की वजह से वो यहां पर आ गई हैं।
हमें क्या करना चाहिए?
इन्हें खत्म करना होगा।
वाइट, ये कोई शार्क मूवी नहीं है। हम इन भूखे शार्क्स को मार नहीं सकते।
पर कुछ तो करना होगा ना। अगर इन्हें छोड़ देते हैं तो ये पूरे इलाके में फैल जाएंगी और उसके बाद हम कुछ नहीं कर पाएंगे।
हाँ, तुम ठीक कह रहे हो, लोग अभी भी नदी पर हैं। इससे पहले कि कोई मारा जाए, हमें उन्हें बचाना होगा।
सही कहा,
हाँ,
हमें पूरी फौज चाहिए।
शायद गन से काम हो जाए।
मुझे पता है वो कहाँ मिलेंगे।
मैं नहीं जानता इस काम के लिए तुम्हें किस किस को फोन करना पड़ेगा। मेरा काम होना चाहिए। मुझे यहां से निकालो वरना तुम्हारी नौकरी गई।
आ, रुको आ, मिस्टर लंदन, हम लोगों ने यह तय किया है कि हम शार्क से लड़ेंगे।
मेरे पास जबरदस्त आइडिया है। जब तक पुलिस नहीं आ जाती मैं यहीं पर बैठा रहूंगा।
क्या आप मदद नहीं करेंगे?
एक घंटे से मैं शार्क से लड़ रहा हूं। एक आदमी को जिंदा खाते देखा, मेरे सर पर हमला किया। मैं यहीं पर रहूंगा, कहीं नहीं जाने वाला।
पर आप तो एक्सपर्ट हैं ना, और ये आपके बाएं हाथ का खेल है।
कोशिश अच्छी है, अब जाओ यहां से।
पर जो लोग नदी में हैं उनका क्या होगा?
देखो बच्चे, मैं अपने शरीर को सही सलामत रखना चाहता हूं, इसलिए सॉरी, गुड लक।
लगा था आप सच में हीरो हैं, पर आप तो भगोड़े निकले।
छोड़ो उसे,
मेरे डैड की दुकान नजदीक है, चलो अपनी बोट लेके चलते हैं।
हाँ जरूर, अब हम असली हीरो बनेंगे।
मैं असली हीरो हूं और मेरे पास इसका सबूत भी है। आ, फिर आ गए। अब मिस अब आ, ओके ठीक है, इन लोगों को दिखा दूंगा कि बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए अवार्ड विनर असली हीरो भी हो सकता है। एक मछली, दो मछली, लाल मछली, मरी मछली। ओ, चूक गया।
जेसन, जेसन,
चलो।
तुम्हें कुछ नहीं होगा, तुम्हें कुछ नहीं होगा। Jason, Jason.
Maybe he's still okay.
ये सब क्या हो रहा है? अब शार्क बाइट सेवन कभी नहीं बन पाएगी।
हमारे पास वक्त नहीं है, हमें निकलना होगा।
हाँ, मेरी कार में चलते हैं। उसने बहादुरी तो दिखाई।
हाँ, मुझे यकीन नहीं हो रहा,
अरे ठीक है, कोई बात नहीं।
वो अब हमारे बीच नहीं है।
हाँ,
मैं एक शार्क बाइट मैराथन बनाने वाला हूं, एक से पांच तक। तीन नहीं, तीन कभी नहीं।
उसे अच्छा लगेगा।
ओह, ये तो डर्टी हैरी गन है।
वो पॉइंट फोर्टी फाइव है, डर्टी हैरी के पास पॉइंट फोर्टी फोर थी।
वैसे मुझे ये पसंद आ गई, ये मेरी शॉट गन।
मुझे नहीं लगता कि सिर्फ इससे काम हो जाएगा। शायद हमें और भी कुछ चाहिए,
जैसे चाकू छुरियां।
जैसे कि बॉम्ब्स।
तुम्हारे डैड क्या बॉम्ब्स बेचते हैं?
अरे वो क्यों बॉम्ब्स बेचेंगे यार?
अ, अ,
सही कहा ना?
अ, नहीं, मेरे डैड बॉम्ब्स नहीं बेचते, वो उन्हें बनाने का सामान रखते हैं।
बॉम्ब्स बनाएंगे हम?
अ, अ, एक मिनट, अ, क्या तुम वहां से फर्टिलाइजर ला सकते हो?
हाँ बिल्कुल। फर्टिलाइजर्स, ओके, शायद यही है। फर्टिलाइजर शार्क्स को बड़ा बनाने के लिए?
उसमें अमोनियम नाइट्रेट होता है, बस कुछ आसान से केमिकल रिएक्शन करने हैं।
हे,
ब्रिलियंट साइंटिस्ट है दोस्त।
ओह, हम्म, पर प्लान क्या है?
जो हमेशा से करते आए हैं। हम फिशिंग करेंगे।
ओके, ये भी रख लेते हैं। एक मछली, दो मछली, तीन मछली। वाह!
आजकल हर्स्ट में यही सब कुछ सिखाते हैं।
आ, मुझे नहीं पता, मैंने साइंस प्रोग्राम छोड़ दिया है।
आ, क्यों?
जैसा मैंने सोचा था वैसा नहीं था। पता चला मुझे छोड़कर सभी बहुत स्मार्ट थे। बड़े तालाब में एक छोटी सी मछली कैसे बचेगी? मुझे लगा था शायद मैं उस लायक नहीं थी।
आ, ये कैसे कह सकती हो? अच्छा, ये सब कर क्या रही हो?
बॉम्ब्स बना रही हूँ।
<laughs> वो तो है, लेकिन ये सारे कॉम्बिनेशंस बस तुम्ही ने बनाए हैं। यही तुम्हारा करियर है।
हाँ, मैं भी यही सोचती थी, लेकिन अब नहीं लगता ऐसा।
तुम्हें ये पसंद है
हाँ,
तो फिर करो।
इतना आसान नहीं है।
लेकिन क्यों नहीं?
अगर फेल हो गई तो?
तो उसमें फेल होगी जिसे तुम करना चाहती हो। जिसे पसंद नहीं करती और उसमें कामयाब हो जाओ तो उससे तो कहीं अच्छा होगा। देखो, एक बात कहूं, मुझे तुम पर भरोसा है।
सब पैक हो गया।
क्या हम चलें?
हाँ, सब ले लिया है।
आ,
नहीं।
आ, अच्छा मैं समझ गया। आ, ये तुम दोनों के लिए, ये तुम दोनों के लिए।
नहीं।
अरे यार अभी नहीं तो फिर कब करेंगे? मूड ऑफ कर दिया। ये पानी में काम करेगा?
हाँ, मैंने बत्ती पर एक तरह का केमिकल लगा दिया है जो पानी पर भी काम करेगा।
हाँ हाँ सही में ये काम तो करेगा ही। नहीं नहीं
इससे पहले कोई और मारा जाए, चलते हैं।
हाँ।
शेरिफ, आप यकीन नहीं करेंगे, लेकिन हमें पानी में ज्यादा शार्क्स होने की खबरें मिली हैं।
मुझे यकीन है।
हमारे पास गाड़ियां नहीं हैं, सीनियर्स ले गए हैं। आप कब तक पहुंचेंगे?
मैं बस पंद्रह मिनट में वहां पर पहुंच रहा हूं। अच्छा लाला, तुम मेरे लिए एक्स्ट्रा जूते का जुगाड़ कर सकती हो क्या?
बच के।
ये क्या था? सर, आप ठीक तो हैं?
बाल बाल बच गया वो।
शायद किस्मत साथ दे रही है।
लैला, जूता भूल जाओ, एक टोइंग ट्रक चाहिए।
लग रहा है कि तुम्हारी कहानी शुरू हो गई है, हैं?
ये सिर्फ एक इत्तेफाक है।
तो फिर मौके का फायदा उठाओ मेरे दोस्त।
अब इसका मतलब क्या हुआ?
आ, वो परेशान है, उसे सहारा चाहिए और सहारा तू बन जा।
नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता।
अच्छा, अगर तू सहारा देता है तो बुरे से बुरा क्या हो सकता है बता?
बेइज्जती होगी ना, वो रिजेक्ट कर देगी और फिर दिल टूट जाएगा।
शार्क अटैक, ऐसा क्यों नहीं बोला? लेकिन नहीं, तेरे लिए बाकी चीजें ज्यादा जरूरी हैं।
निशाना चूक रहा है, एक जगह पे टिक नहीं रही है। थोड़ा पास जाके ट्राई करें।
ये ट्राई करना चाहिए। अब होगा धमाका। यस, हो गया।
नहीं यार, तुमने तो उसे डरा दिया।
अरे यार,
हमें कुछ और सोचना होगा।
फिश के अंदर बॉम्ब लगाकर देखें।
तुम लोगों ने ये क्या तमाशा लगा रखा है?
शार्क्स को मार रहे हैं हम,
तुम लोग बोट्स को खत्म कर रहे हो। इंश्योरेंस के पैसे नहीं मिलेंगे मुझे।
हम लोगों की जिंदगी बचा रहे हैं।
तुम सब तबाही मचा रहे हो। जानते हो, राइफल्स के साथ एक प्राइवेट प्रॉपर्टी पर हो। हा? इस बैग में बॉम्ब है क्या?
अब
पता है कितने कानून तोड़े हैं तुमने?
एक,
नहीं,
दो,
नहीं,
तो आप ही बता दो।
आपके हाथ खून से रंगे हैं, नदी में शार्क है, लोगों को खा रही है और आप तमाशा देख रहे हैं।
मुझे मुझे कुछ भी नहीं सुनना। मैं जा रहा हूं,
रुकिए, इसे मुझे दीजिए, रुकिए।
पीछे जाओ।
हे, नहीं नहीं, आप जरा शांत हो जाइए, ठीक है?
अच्छा ठीक है,
अब क्या करेंगे? गोली मारेंगे?
हाँ शायद शायद ये चला दे गोली।
सुनो लड़की, तुम्हें बुजुर्गों की इज्जत करनी नहीं आती।
मैं बड़ों की बहुत इज्जत करता हूँ, सच में।
मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। तुम लोगों ने मेरे अच्छे खासे कंपटीशन को बर्बाद कर दिया है, नहीं छोड़ूंगा।
वो शार्क थी, समझे?
आपने मेरा कभी कुछ नहीं बिगाड़ा, लेकिन तुम सब मेरे गुनहगार हो।
ठीक है,
भागो। मेरे पैसे सबने बर्बाद कर दिए। शार्क से भी खतरनाक तुम लोग हो।
पता नहीं सिग्नल क्यों नहीं मिल रहा है यहाँ पर।
होता है कभी कभी, मिल जाएगा।
बात यह है कि टेरा और मेरी आखिरी मुलाकात बहुत अच्छी नहीं थी। हम दोनों में काफी बहस हुई थी।
अच्छा, कॉलेज में अच्छे मार्क्स नहीं ला रही है, शराब, ड्रग्स।
नहीं, वो मेरी दुकान संभालना चाहती है।
उसमें बुराई क्या है? ये तो अच्छी बात है ना।
अच्छी तो है, पर उसे बचपन से ही साइंस के साथ बहुत लगाव था। जब वो पांच साल की थी तो उसे माइक्रोस्कोप चाहिए था ताकि वो पत्तों की स्टडी कर सके। ये उसका सपना रहा है और अब अचानक वो खत्म हो गया।
उसके लिए वो कुछ ज्यादा नहीं था?
नहीं, मेरी बेटी एक ब्राइट स्टूडेंट है, वो प्रेसिडेंशियल स्कॉलर रह चुकी है।
मेरा मतलब यही था, जब लोगों की उम्मीदें हद से ज्यादा बढ़ जाती हैं तो उसके बोझ से वो दब जाते हैं। शायद वो आपको निराश नहीं करना चाहती थी।
मैंने उसके लिए बड़ी बड़ी उम्मीदें लगाई थी। इस छोटे शहर में क्या रखा है?
छोटा शहर है तो क्या हुआ, रहने के लिए अच्छी जगह है। यहाँ पे काफी अच्छे लोग हैं, अच्छे दोस्त मिलेंगे, बढ़िया खाना है।
शार्क्स?
हाँ, ये सब अपनी अपनी सोच है।
हाँ?
कहीं एक और हमला तो नहीं?
पता लगाना होगा।
हर्ली, मैं मरीना जा रहा हूँ, देखना चाहता हूँ टेरा ठीक है या नहीं।
हम्म, मैं तुमसे वहीं मिलूंगा।
ठीक, आओ चलते हैं।
ज्यादा दूर है क्या?
ज्यादा दूर नहीं।
वो बिल्कुल ठीक होगी। कुछ देर पहले मैं मरीना पर थी, वहां कोई शार्क्स नहीं थे। क्या मैं आपको बिना मांगे एक सलाह दे सकती हूँ?
हाँ बोलो।
उसे अपनी गलती का एहसास होने दीजिए।
जब मैं देखूंगा वो खुश है, जीती जागती है, तो उसकी पढ़ाई बंद करवा दूंगा। वो जो चाहे करे, ठीक है?
ये भी ठीक है।
सुनो, नदी से बाहर निकलो।
यहाँ पर एक शार्क है।
वो मैं जानता हूँ। तुम्हारी मदद के लिए अंदर नहीं आऊंगा, बाहर आओ।
तुम चुप रहो, मैं इसे पकड़ूंगा।
बेवकूफ, वो तुम्हें खा जाएगी।
तुम अपना मुंह बंद रखो।
ये क्या हो गया?
फिक्र मत करो, वो चला गया। तो अब हम क्या करें? यूं हार तो नहीं मान सकते, लोगों की जानें दांव पर लगी हैं।
समझ नहीं आ रहा और क्या कर सकते हैं।
बिग बिल को मार देते हैं।
नहीं।
अच्छा, एक काम करते हैं, हम पृथ्वी को घुमा के टाइमलाइन को बदल सकते हैं।
मजाक मत करो वाइट।
शैतान को खत्म करना ही होगा।
वाइट,
मैं कोशिश तो कर रहा हूं ना, सोचने दो मुझे। तुम दोनों ने तो हार ही मान ली है। विश्वास नहीं हो रहा है मुझे। एक कहानी सुनाता हूं। एक लड़का था जो साइकिल चलाना चाहता था, लेकिन उसका एक पैर दूसरे से डेढ़ इंच छोटा था। मतलब कि वो कभी साइकिल चला ही नहीं सकता था।
सच में?
लेकिन उसने कभी उम्मीदें नहीं छोड़ी। वो चलाता रहा, गिरता रहा और बार बार जख्मी होता रहा, लेकिन उसने कोशिश नहीं छोड़ी। वो हर सुबह उठकर फिर जख्मी होने के लिए तैयार हो जाता। और एक दिन वो शहर में सबसे तेज साइकिल चलाने वाला लड़का बन गया था। और जानते हो वो कौन था?
तुम हो?
नहीं, जैसन लंदन। मैं सच कह रहा हूं, ये उसी की कहानी थी।
कहानी अच्छी है वाइट, लेकिन इससे हमें क्या मदद मिलेगी?
कहने का मतलब है, अगर तुम कुछ पाना चाहते हो तो हार मत मानो।
अच्छा, क्या ये क्रेन मजबूत है?
बहुत मजबूत है, लेकिन उस शार्क को उठाने के बाद थोड़ा कमजोर हो गया है।
क्या तुम ठीक कर सकते हो?
हाँ हाँ ठीक कर सकते हैं, लेकिन आधा घंटा लग जाएगा।
इतनी सारी शार्क्स हैं, एक क्रेन से क्या होने वाला है? हमें एक एक करके ही निकालना पड़ेगा।
वो पूल देख रहे हो?
हाँ,
हम इसे पुली की तरह इस्तेमाल करके उन सबको जाल में फंसा देंगे।
वो आएंगी, हम जाल तैयार रखेंगे, इस क्रेन से उठाएंगे और उसके बाद बाहर निकाल लेंगे।
हाँ बिल्कुल ठीक कहा।
क्या तुम सीरियस हो? अ, अच्छा, अकलमंदी वाली बात पूछता हूं, अगर तुम्हारा प्लान ये है तो हम बहुत बड़ी मुसीबत में हैं।
तुम्हें लगता है ये आइडिया बेकार है?
क्या तुम शार्क को बहलाकर जाल में फंसाओगी?
नहीं, हम चारा फेंकेंगे। कंपटीशन की वजह से बहुत सारे चारा है हमारे पास।
ठीक है, हम चारा फेंकेंगे, फिर हम क्रेन से घुमाकर इन्हें बाहर निकालेंगे।
नहीं, फिर हम बॉम्ब यूज करेंगे,
ये वाकई में बहुत अच्छा आइडिया है, लेकिन वो हमारे सारे बॉम्ब्स ले गया है।
सिर्फ एक को छोड़कर।
सत्यानाश हो उन तीनों का, सब कुछ बर्बाद कर दिया उन्होंने। पौसम, हाँ,
ओ, ओ, ओ,
तुम्हारे हाथों में क्या है पौसम?
कुछ नहीं।
ओह, कुछ भी नहीं।
नहीं।
तुम्हारे पीछे क्या है?
ओह, पीछे नदी है।
बकवास मत करो, वो ट्रॉफी मुझे दो, लाओ।
ये सिर्फ मेरी है, इसे मैंने अपने हुनर से जीता है।
इसे मैंने मिसिसिपी नदी में अपना हुनर दिखाने वाले के लिए बनवाई है। ये मेरी जागीर है, इस पर सिर्फ उसी का हक होगा जो इस कंपटीशन का विजेता होगा।
तुमने मेरी मछली देखी थी, मेरे सिवाय कोई विजेता हो ही नहीं सकता।
देखो, मैं तुमसे कहता हूँ, मुझे दे दो,
छोड़ो छोड़ो, अगर मुझे नहीं मिला तो किसी को नहीं मिलेगा।
छोड़ दो।
ये मेरा है, मेरा है, ये मेरा, मेरा।
तुम झूठे हो, तुम विजेता नहीं हो।
क्या ये बन जाएगा?
हाँ जरूर, मुझे वो सॉकेट रेंच पकड़ा सकती हो? हाँ ठीक है, पर इससे काम नहीं होगा।
मैं मजाक कर रही थी। ये लो।
मैं जानता था।
अच्छा,
हाँ बाबा जानता था।
क्योंकि मेरे डैड हार्डवेयर शॉप के मालिक हैं।
वैसे मैं अंदाजा लगा रहा था,
हमारी हाई स्कूल में दोस्ती क्यों नहीं हुई?
शायद तुमने मुझे नोटिस नहीं किया होगा।
तुम्हें नोटिस किया था।
क्या?
अब तुम्हें लगी तो नहीं?
हाँ मैं ठीक हूँ।
उठो।
मुझे नोटिस किया था
हाँ, मुझे लगा मुझसे नफरत करते थे।
क्या?
हाँ, हमेशा तो मुझे अवॉइड करते थे, मेरी तरफ देखते नहीं थे।
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है।
ए, सुनो, आ, मुझे बता सकते हो ये बड़ा वाला जाल कहाँ मिलेगा?
हाँ, वो नदी के पास बहुत मिल जाएंगे।
तुम जाकर देख लो, तब तक मैं और टेरा क्रेन को रिपेयर कर लेते हैं।
ओ हाँ, आ, नहीं क्या है कि उसके पास बंदूक है तो मैं अकेले नहीं जा सकता। वो मुझे गोली मार सकता है और वैसे भी मुझे डस्ट से काफी एलर्जी है, तो कोई मेरे साथ चले तो
हाँ रहने दो, मैं जाती हूँ, मैं लाती हूँ।
हाँ ये ठीक रहेगा। कभी कभी ये काम की बात करती है। हे, लगता है वो तुम पर फिदा हो गई है। तुम्हें लग रहा मैं मजाक कर रहा हूँ? हाँ मैं कर रहा हूँ, क्योंकि तुम तो मजाक करते नहीं हो तो मैंने सोचा मैं ही कर लूं। तुम ठीक हो?
हाँ, मैं बेवकूफ हूं।
लेकिन लेकिन हुआ क्या? मैंने क्या कर दिया? और बेवकूफ तुम हो, मैं नहीं हूं, समझे? हुआ क्या?
शायद ये ठीक रहेगा।
बढ़िया है।
क्या तुमने बिग बिल को देखा?
लगता है वो शार्क के पेट में गए।
आ, फिर तो रास्ता साफ हो गया।
वाइट।
आ, नहीं नहीं नहीं, मेरा मतलब बहुत बुरा हुआ। ठीक है मैं जाल ले लेता हूं और आ, अरे यार बहुत भारी है सच में।
मैं वो चारा लेकर आती हूँ, तुम बस यही रुको।
हे टेरा,
क्या
जब ये सब हो जाएगा तो क्या हम दोनों कॉफी पीने जा सकते हैं?
आइडिया अच्छा है,
thank you.
अगर जिंदा बचे तो।
क्यों, तुम्हें ऐसा लगता है इसमें जान का खतरा है?
मजाक कर रही थी। <laughs>
इस बार मुझे पता था, बस हाँ में हाँ मिला रहा था। ये तो मजाक ही कर रही थी।
तैयार?
हाँ, तैयार हूं मैं।
टेरा!
डैड!
गलती मेरी थी। तुम जो भी फैसला करोगी मैं तुम्हारा साथ दूंगा, वो जो भी हो।
शुक्रिया डैड। मैं सोच रही हूँ बिजनेस आप पर छोड़कर मैं लैब वापस चली जाऊँ।
तुम यही करना चाहती हो तो यही सही।
हाँ डैड।
आज की सुर्खियों में आप देख सकते हैं बाप बेटी का दिल को छू लेने वाला मिलन।
आप कौन हैं?
Alison Harting, W I Q Z से। कहाँ गए सब लोग?
आ, वो सब मैं आपको रास्ते में बता दूंगी। इसे उठाने में मदद करेंगे प्लीज?
क्या इसमें? क्या बात है?
क्या हुआ, सब चली गई?
वो सब तो पूरे दिन नदी में तैर रही थी, पता नहीं अचानक कहाँ चली गई।
शायद नदी के ऊपर गई होंगी।
ज्यादा देर तो नहीं हो गई?
देखो, वो आ रही है।
लगता है आज हम कुछ फिशिंग करके ही जाएंगे।
वाइट, जब मैं कहूं तब खींच लेना।
हाँ।
खींचो!
वाइट, खींचो।
ओहो, आखिर हमने कर दिखाया।
हाँ, हमने कर दिया, हमने कर दिखाया। मैं आ रहा हूँ। <laughs> या, यो, वो, वो, वो।
काम बन गया, यकीन नहीं हो रहा है।
ये बताओ तुम्हारे हाथ ये पाइप बॉम्ब कैसे लगा?
इसे मैंने बनाया है।
तुमने बनाया?
हाँ, मतलब आप ही हमेशा मुझे साइंस फॉलो करने की सलाह देते थे, इसलिए मैंने।
बच्चे तुम अच्छी तरह जानती हो, मेरा वो मतलब नहीं था।
मैं ये बॉम्ब फेंक सकता हूँ?
आ, मेरे ख्याल से ये मुझे करना चाहिए।
हाँ वाइट, पिछले बार भी तुम्हारा निशाना चूक गया था।
और हमारे पास सिर्फ एक ही है, इसलिए।
वो इधर उधर हिल रहा था, लेकिन ये तो एक जगह ही है तो बहुत आसान है।
इस बार गिराना है, फेंकना नहीं है।
ठीक है,
मैं तुम्हें निराश नहीं करूंगा। <laughs>
Alison Harting W I Q Z से। मैं यहाँ साउथ हार्बर ब्रिज पर हूँ। यहाँ के तीन लोकल्स ने शार्क से टक्कर ली और वो जीत गए।
असल में वो शार्क्स का बड़ा झुंड था।
लो शार्क, आ रही है तुम्हारी मौत। चुक गया। <laughs> क्या धमाका था, कमाल हो गया।
Alison Harting W I Q Z से। मैं यहाँ साउथ हार्बर ब्रिज पर हूँ, जहाँ एक आदमी की बेवकूफी से एक छोटा शहर खतरे में पड़ गया।
देखो, शार्क्स पानी के बाहर हैं और सब लोग सुरक्षित हैं, यही तो हम चाहते थे ना। आ, सही कहा।
क्या हो रहा है? वो नीचे क्यों जा रहा है?
हमारी क्रेन।
अरे उन लकड़ियों का क्या हुआ, कहाँ पहुँचे? देखो, मैं तुम पर एहसान कर रहा हूँ। तुम जानते हो कि मैं डंपर ट्रक चलाता हूँ। जल्दी पहुँचो। क्या दिन आ गए, इससे बुरा तो हो ही नहीं सकता।
ब्रेक इसे रोक नहीं पा रहे।
शार्क्स ट्रक से भी भारी हैं, वो उसे पहियों समेत उठा लेंगी।
अब हम क्या करें?
Shark bite four, shark bite four, shark आ गई जमीन पर।
क्या
तुम्हें ट्रेलर याद नहीं है क्या उसका? ठीक है, तुम बाद में देख लेना। अभी हमें शार्क्स को जमीन पर लाना ही होगा।
और वो होगा कैसे?
वो पानी से ऊपर है, हमें बस जाल के समेत उन्हें बाहर लाना है।
लेकिन रस्सी ज्यादा बड़ी नहीं है।
हमें क्रेन को खींचकर आगे ले जाना होगा।
कोशिश करते हैं, जेसन लंदन जैसे।
जेसन लंदन जैसे। यस, हाँ, वाह।
जेसन लंदन के जैसे।
कौन है ये जेसन लंदन?
वो बाद में और बाद में। चलो
चलो।
सच में तुम एक हीरो हो।
हाँ, मैं तो हूं ही हीरो।
तुम अपने आत्मविश्वास के दम पर बहुत आगे बढ़ोगे।
भ्रम में जीने के लिए भी आत्मविश्वास चाहिए जो सबके पास नहीं होता।
फंस गए, नहीं चालू हो रही। गाड़ी आगे बढ़ाओ, ये शुरू नहीं हो रही है।
अब जल्दी करो।
चालू हो जा मेरी जान। मैं मानता हूँ कि मैंने तेरी सेवा नहीं करी, तेरी सर्विसिंग नहीं करवाई, मगर मुझे माफ कर दे प्लीज। चालू हो जा प्लीज, मेरी इज्जत का सवाल है, हो जा यार। ए, शुरू हो गई। और आगे बढ़ाओ।
अपने सुहाने सफर को जारी रखने के लिए टेप का साइड बी चलाएं।
पागल, ना समझ।
वो पुल पर पहुंच गए, पुल पर पहुंच गए, वो पुल पर है।
ए, कर दिखाया।
हाँ,
आ, काम बन गया।
मुझे बुरा लग रहा है पर मिसेस चैपमैन को खा गए थे।
वाकई वो मेरी सबसे अच्छी कस्टमर थी।
काम हो गया, हमने कर दिखाया। हाँ।
Alison Harting W I Q Z से। इस वक्त मैं साउथ हार्बर ब्रिज पर हूँ। एक जबरदस्त धमाके ने अभी अभी एक छोटे शहर को मिसिसिपी रिवर के खतरनाक शार्क के चंगुल से बचा लिया है।
दर्द तो नहीं हुआ ना? मतलब काफी मजबूत हो। आ जाओ। लगता है तुम्हारी स्टोरी अब वायरल होने वाली है।
हाँ बिल्कुल, पर मेरा कैमरामैन मारा गया।
हाँ, बहुत बुरा हुआ।
तो हम कॉफी पर चले?
एक्चुअली मैं कॉफी नहीं पीती।
ओह आ, नहीं देखो तुम मजाक कर रही हो है ना?
सच में तुम कितने बेवकूफ हो।
देखो दोस्तों, जीत की ट्रॉफी।
इसे भी शूट करती हूँ।
हट जाओ वहां से।
शार्क हमले को तीन महीने हो चुके हैं जिसने मिसिसिपी को हिला कर रख दिया था, लेकिन एनिमल राइट एक्टिविस्ट ने एक लोकल ट्रकिंग कंपनी को बॉयकॉट करने की अपनी मांग को फिर से दोहराया, क्योंकि उनके ड्राइवर ने बुल शार्क्स के एक झुंड को रौंद कर रख दिया था। ज्यादा जानकारी के लिए चलते हैं लैंटर्न के पास।
Hi dad.
कैसे हो एरिक?
हेलो।
जाने की तैयारी?
करीब करीब।
क्या आप श्योर हो आप दुकान को आसानी से छोड़ सकते हो?
हाँ, मेरा नया असिस्टेंट दुकान बंद कर देगा।
जरा सुनिए, शाम को मिलते हैं। All the best. हम जीत गए।
मेरा मतलब था उसके पास गन्स छोड़कर जाना सही लगता है आपको?
अब ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन तुम फिक्र मत करो।
हे, दरवाजा मैं खोलूंगा।
शुक्रिया रिक।
इस कांस्टेबल ने जरूरत से ज्यादा देख लिया था। अब इन्हें मौका वारदात पर भी जाना होगा। मिलिए अपने नए पार्टनर से।
मैं शार्क से नफरत करता हूँ।
The fin blue line के नए स्टार हैं जेरेमी लंदन।
वाह।
एक्सक्यूज मी, क्या मैं आपका फोन इस्तेमाल कर सकती हूँ? मेरी बैटरी खत्म हो गई है और मैं रास्ता भटक गई हूँ।
अब हाँ हाँ, हमारे पास फोन है।
मुझे ये पसंद है। पता ही किसकी याद दिलाता है? आपने शार्क बाइट मूवीज देखी है?
क्या क्या आपको शार्क मूवीज पसंद है?
हाँ, थोड़ी थोड़ी पसंद है।
नहीं नहीं, मुझे भी बहुत पसंद है, सच में।
सच में?
हाँ, मेरी पसंदीदा है बहुत।
अच्छा है।
ओ, आप फोन कीजिए ना प्लीज। ये लीजिए, फोन लगाइए आप। आपको फोन करना था।
शुक्रिया।
आ, मैं खुद की बड़ाई नहीं करता, लेकिन मैंने तबाही मचाने वाली शार्क्स का सफाया किया है, वो भी अकेले।
सच में? मैंने भी।